DPS senior secondary school Tabiji लेकर आए हैं online classes from pre nursery to class twelfth fifty percent discount on girls fees. Online admission open. Visit dpsajmer dot in.
देखिए, क्लॉक क्लॉक टावर जो थाना क्षेत्र है, यहाँ के जो बाज़ार हैं, जिसमें कवंडसपुरा का इलाका, पड़ाव का इलाका, ये जो इलाका आता है, इस इलाके में ठेले वाले जो हैं वो अपने ठेले आज लगाने के लिए आए थे, लेकिन यहाँ पर आज सुबह ही दुकानदार और ठेलों के बीच में विवाद हो गया। दुकानदारों ने ठेले वालों से, जो ठेला कर्मी यहाँ पर थे, जो ठेला लगाते हैं, उससे अपनी जीविका चलाते हैं, उन लोगों को यहाँ पर खड़ा होने से मना किया गया और इसकी शिकायत दुकानदारों ने क्लॉक टावर थाना पुलिस से भी की, जिसके बाद पुलिस का यहाँ पे एक बल जाब्ता भी आया, कुछ पुलिसकर्मी भी आए और उसके बाद यहाँ से तमाम जो ठेले कर्मी थे उनको यहाँ से हटाया गया। समझाइश की कोशिश की गई कि सोशल डिस्टेंसिंग की पालना यहाँ पर बाजार के अंदर करनी है। दुकानदारों ने लगातार इस बात की शिकायत की कि जो ठेले वाले हैं उनकी वजह से सोशल डिस्टेंसिंग की पालना नहीं हो पा रही है, लेकिन वहीं पे ठेले जो कर्मी हैं, जो ठेला यहाँ पर लगाते हैं, उनका भी ये सीधे तौर पर आरोप दुकानदारों के ऊपर उन्होंने लगाया कि दुकानों के ऊपर सोशल डिस्टेंसिंग की पालना नहीं हो पाती है। ठेले वाले अपनी जीविका, उनका जो रोजगार का जरिया है, परिवार को चलाने का जरिया है, वो केवल ठेले पे कोई ना कोई सामान बेचकर ही वो अपनी जीविका को चला पाते हैं। ऐसे में बाजार के अंदर जो इस परिस्थितियाँ थी वो बेहद विकट बनी हुई थी और आज ठेले बाजार के अंदर नहीं लग पाए हैं। कुछ इक्का दुक्का इलाकों के ऊपर ठेले देखे गए हैं, लेकिन यहाँ पर क्लॉक टावर थाना क्षेत्र के कई जगहों से ठेले हटा दिए गए थे, जबकि यहाँ पे नगर निगम अजमेर की ओर से वेंडर जोन बनाया गया है। उसी वेंडर जोन का हवाला देते हुए जो ठेले कर्मी थे, जिनके पास लाइसेंस है इस चीज़ का, Ajmer Nagar Nigam से जो ठेले कर्मियों ने अपना पंजीयन करा रखा है, उन्होंने अपनी बात को क्लॉक टावर थाना पुलिस को रखी है। यहाँ पर पुलिस ने पूरी समझाइश दुकानदारों और ठेले वालों से करने की कोशिश की है और आज इस बात को लेकर बैठक भी हुई है। बैठक लगातार चलती आ रही है और लेकिन अभी तक किसी प्रकार का कोई सकारात्मक परिणाम निकल के नहीं आया है। लेकिन जिस तरीके से MTTV India की टीम ने जो ठेले वाले हैं उनसे जो बातचीत की है, उसके बाद एक बड़ी समस्या नज़र आ रही है कि कोरोना महामारी के दौरान कई लोगों की आर्थिक परिस्थितियां जो हैं वो ख़राब हो चुकी हैं। ठेले वाले जो हैं इनकी पिछले लगभग तकरीबन सत्तर दिन से इनके पास किसी प्रकार का रोजगार नहीं, कैश की बहुत बड़ी दिक्कत इनके बीच में है। किसी प्रकार का कोई काम फिलहाल सत्तर दिनों से ये नहीं कर पाए हैं। लेकिन जब अनलॉक वन पॉइंट ज़ीरो लागू हुआ है तो उसके बाद कुछ ठेले वाले हैं जो वापस से अपना रोजगार करना चाहते हैं, ठेले पर आकर कुछ उत्पाद, सब्जियां, फल बेचना चाहते हैं दोबारा से। लेकिन जिस तरीके से विवाद अजमेर के बाजार के अंदर चल रहा है, जहां पर ठेले वाले और दुकानदार आमने सामने हो रखे हैं, तो ऐसे में एक बड़ी समस्या सामने आ चुकी है। और इसमें अब पुलिस ने Ajmer Nagar Nigam से सूची मांगी है। सूची जो ठेले के वेंडर जोन में जो ठेले लगने हैं, जिनको मंजूरी मिली हुई है, उनकी एक सूची मांगी है और उस सूची के आधार पर ऐसा हो सकता है कि जब कल दोबारा से सुबह बैठक हो, उस बैठक के बाद ये फैसला लिया जा सकता है कि जो ठेले वाले हैं जिनका पंजीयन नगर निगम अजमेर में हो रखा है, वो वापस अपने ठेले यहाँ पर लगा सकें और उसके साथ में अपनी जो जीविका है जिस जो अभी तक रुकी हुई थी कोरोना महामारी के दौरान, उसको वापस से शुरू कर सकें। क्योंकि ये वक्त बिल्कुल ऐसा वक्त है जहाँ पर परिवार के सामने जितने भी ये जो गरीब असहाय लोग हैं, जो ठेले वाले थे, मजदूर जो लोग थे, इनके सामने एक बड़ा आर्थिक संकट था, परिवार की जीविका चलाने का संकट था। लेकिन अब जब दोबारा से सब कुछ नॉर्मल होने की स्थिति में आ, आ, हालात आ रहे हैं, तो ऐसे में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि मजदूर वर्ग का और जो ये ठेले वाले जो लोग हैं, जो असंगठित क्षेत्र के जो लोग हैं, इन लोगों को रोजगार मुहैया कराने की सख्त ज़रूरत है। ऐसे में प्रशासन को आ, किस तरीके से इस पूरे मामले को हैंडल करती है ये भी देखना होगा। लेकिन जिस तरीके से पुलिस प्रशासन ने सूची निगम से मांगी है, उसको देखकर यही लगता है कि जिन लोगों का पंजीयन ठेले वालों का अजमेर नगर निगम में होगा, हो सकता है कि उन लोगों को वेंडर जो वेंडिंग जोन है उनके अंदर ठेला लगाने की अनुमति मिल जाए।
मीटिंग रखी थी।
आज जो ठेला व्यापारी हैं इनसे मीटिंग थी, इनकी भी डिमांड थी कि इनको भी परमिशन दी जाए खोलने की। तो जो भी वेंडिंग जोन है, नगर निगम से हम लिस्ट ले रहे हैं कि कौन कौन से वेंडिंग जोन में कौन कौन से ठेला जो विक्रेता हैं उनके पास परमिशन है, तो उन पर एक्साइज करके आगे इनसे वार्तालाप की जाएगी।
सर कल भी इसके अंदर मीटिंग रखोगे वापस? कल भी रहेगी इनकी चर्चा वापस सर?
एक बार हमारे पास नगर निगम से लिस्ट आ जाए उसके बाद इस पर फाइनल मीटिंग करी जाएगी।